गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं ध्रुव धनकर, फॉर्मर SBI PO। आज फिर से रीजनिंग का एक बहुत ही प्यारा सेशन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। जैसे कि आप जानते हैं, High Level Puzzles की एक छोटी सी सीरीज़ आपके लिए मैंने स्टार्ट कर रखी है, जहाँ पर हर अल्टरनेट डेज पे आपके लिए कुछ High Level Puzzles के सेट्स मैं आपके लिए लेकर आता हूँ। हम देखते हैं कि कैसे जो मेंस में पूछे जाने वाले पजल्स हैं उनको कंपोजर मेंटेन करते हुए सिस्टमेटिक तरीके से कैसे सॉल्व किया जाता है। तो आज भी आपके लिए एक सेट मैं लेकर आया हूँ, बहुत ही प्यारा सेट है। PO mains के लिए ये सेट रहेगा, याद रखिएगा, PO mains के लिए सेट रहेगा। डिफ़िकल्ट, डिफ़िकल्टी लेवल थोड़ी सी हाई है, सॉल्व करने में आपको मज़ा आएगा। तो स्टार्ट करें उससे पहले जो स्टूडेंट्स बार बार मुझसे पूछते हैं कि सर टेस्ट सीरीज़ के लिए क्या किया जाए, तो उनको मैं रिकमेंड करूंगा प्रैक्टिस मॉक करके एक टेस्ट सीरीज़ है। प्रैक्टिस मॉक करके एक टेस्ट सीरीज़ है, उनकी टेस्ट सीरीज़ आप ज्वाइन कर सकते हैं। उनका कंटेंट मैंने देखा है, अच्छा कंटेंट है, रेलेवेंट है, न्यू पैटर्न बेस्ड है। और ख़रीदने से पहले उनका कोई भी प्लान, जैसे उनके तीन प्लान्स हैं, एक महीने का, छः महीने का, बारह महीने का, कोई भी प्लान आप ख़रीदें उससे पहले आप उनके फ्री टेस्ट ट्राई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। इसके अलावा जब आप वो टेस्ट देंगे, इसके अलावा आप और भी बाकी टेस्ट भी अलग-अलग जो भी एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं उनके सेक्शन में जाके फ्री टेस्ट दे सकते हैं। जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नीचे आप चेक कर लीजिएगा और उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करके आपको बस रजिस्टर करना है, किसी तरह के कोई पैसे नहीं लगेंगे स्टार्टिंग में। फ्री टेस्ट आप दीजिए, अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो आप इनमें से कोई भी प्लान परचेस कर सकते हैं, ठीक है। और टेस्ट सीरीज़ के लिए मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अपने कंसेप्ट क्लियर कर लिए हैं तो अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो हफ्ते में एक टेस्ट दीजिए, प्री की तैयारी कर रहे हैं तो दो से तीन टेस्ट आप हफ्ते में दीजिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेंगे, ठीक है। अब टेस्ट सीरीज़ के अलावा बात रहती है करंट अफेयर्स के लिए, तो करंट अफेयर्स के लिए मैं स्टार्टिंग से आपको बोलता हूँ कि कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस Affairs Cloud का एनुअल सब्सक्रिप्शन आप परचेज़ कर लीजिए। एनुअल सब्सक्रिप्शन आप परचेज़ कर लीजिए, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। पूरे साल का सब्सक्रिप्शन आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। एमसीक्यू है, पॉकेट पीडीएफ है, जो पूरा जो वीकली पीडीएफ है, मंथ वाइज पीडीएफ है। तो कई फीचर्स हैं जब आप एनुअल सब्सक्रिप्शन लेते हैं Affairs Cloud का। उसका डिस्क्रिप्शन भी आपको नीचे, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लिक कीजिए, क्लिक करके आपको कुछ नहीं करना है, रेफरल कोड आप डालिएगा जो हमारे चैनल का नाम है, और आपका टोटल पेमेंट आएगा तीन सौ पंद्रह रुपये, रुपीज़ थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टीन। तीन सौ पंद्रह रुपये में आप पूरे साल का सब्सक्रिप्शन बाय आउट कर सकते हैं, ठीक है। करंट अफेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो।
बहुत बड़ा वेटेज रहता है जनरल अवेयरनेस में, स्कोरिंग वेटेज है अगर आप तरीके से प्रिपेयर करें तो, ठीक है। पूरे साल का सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा, पिछले जो महीने निकल चुके हैं उनकी भी पीडीएफ आपको प्रोवाइड की जाएगी, सारी पीडीएफ्स आपके लिए अवेलेबल रहेंगी। कई फीचर्स हैं, एमसीक्यू पीडीएफ्स रहती है, पॉकेट पीडीएफ रहती है, वीकली, मंथ वाइज, तो according to your according to your time allotted to current affairs आप उनमें से कोई भी पीडीएफ कर सकते हैं तैयार, ठीक है। पूरे साल की पीडीएफ्स आपको प्रोवाइड की जाएगी। एक स्टॉप है, अगर आप ये ले लेते हैं तो और कहीं पर भी जाने की आपको ज़रूरत नहीं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, भूलिएगा मत। रेफरल कोड यूज़ कीजिएगा virtuous, और आपका फाइनल पेमेंट बनेगा तीन सौ पंद्रह रुपये। और इसको बाय आउट करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है। चलिए, ये सारी बातें हो चुकी है, अब सेट देखते हैं। हाँ जी, क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, पॉज कीजिए, पॉज करके शांति से अटेम्प्ट कीजिए। सवाल पंद्रह मिनट का सवाल है, फिफ्टीन मिनट्स आपको देने पड़ेंगे, तो पॉज करके एक बार पंद्रह मिनट आप अच्छे से दीजिए और उसके बाद सॉल्व हो पाए या ना हो पाए, दोनों ही केसेस में पूरा का पूरा सोल्यूशन ज़रूर देखिएगा। चलिए, I hope आप सभी ने अटेम्प्ट कर लिया है। Let's start, start करते हैं। क्या दिया हुआ है, बारी बारी से पढ़ना हम स्टार्ट करेंगे। A building consist of floors less than seventy. तो एक बिल्डिंग है, उसमें नंबर ऑफ फ्लोर्स आपको बताने हैं कि बस ये बोल रखा है सत्रह से कम रहेंगे। On which some of the persons among P one, P two, P three, P four and P five, तो पांच लोगों का नाम दे रखा है, lives on different floors. Some of the person, और कुछ लोग ऐसे हैं living in this building have different mobile phones, और मोबाइल फोन्स के जो ब्रांड्स हैं उनका नाम भी दे रखा है, Asus, Apple, Samsung, Nokia, M I and Micromax. ठीक है सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। The person who has M I phone lives on an odd numbered floor below tenth floor. ठीक है, बारी बारी से क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन नोट करते चलते हैं। ठीक है, अब क्या किया जा सकता है, आपको इंफॉर्मेशन नोट करनी है। अब नंबर ऑफ फ्लोर्स आपको पता है नहीं, नंबर नंबर ऑफ फ्लोर्स अभी तक हमें पता है नहीं, तो एक बार ऐसा करते हैं, यहाँ पर ये सेक्शन हम बना लेते हैं, यहाँ पर हम सारी इंफॉर्मेशन नोट करते रहेंगे। इस तरफ आप केसेस बना दीजिएगा, ऐसा करते हैं, इस तरफ हम सारी के सारी इंफॉर्मेशन नोट कर लेंगे, इधर हम केसेस बन, इधर केसेस जो भी बनेंगे, क्योंकि नंबर ऑफ फ्लोर्स हमें पता नहीं है तो कितने भी केसेस बन सकते हैं, तो यहाँ इंफॉर्मेशन नोट करते हैं। एम आई के लिए क्या बोला है सर, एम आई आपका ऑड फ्लोर पे रहता है और दसवें फ्लोर के नीचे रहता है। ठीक है सर, ये पहली इंफॉर्मेशन आपकी आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, और क्या दे रखा था, P four lives three floor below the person who has M I phone. M I phone वाले के तीन फ्लोर नीचे कौन रहेगा, पी फोर रहेगा। तो ये रहा एम आई, इसके तीन फ्लोर नीचे, एक, दो, और ये आ गया आपका पी फोर। बहुत ही बढ़िया। आगे देखते हैं। P one does not live on the top most floor of the building. P one कहाँ नहीं रहेगा सर? पी वन का बोला है कि टॉप पे नहीं रहेगा सर, ठीक है। तो टॉप लिख के क्रॉस लगा दीजिए और ये इंफॉर्मेशन नोटेड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The person who has Asus neither lives below fifth floor nor on the tenth floor, ठीक है। तो एसूस वाला है पांचवें फ्लोर के नीचे नहीं रहेगा, तो पाँच या फिर पांचवें के ऊपर ही रहेगा। जो एसूस वाला है उसका बोला गया है कि पांचवें से या पांचवें पांचवें या पांचवें के ऊपर ही रहेगा, और इसमें याद रखिएगा दसवें फ्लोर पे वो नहीं आ सकता। कौन से फ्लोर पे नहीं आ सकता? दसवें फ्लोर पे नहीं आ सकता। तो इस तरह से नोट करके रख लीजिए। चलिए sir, the person who has Micromax lives on a floor immediately below P's floor but not on the bottom most floor. Micromax वाला कहाँ रहता है सर? माइक्रोमैक्स वाला कहाँ रहता है सर? माइक्रोमैक्स वाला पी फोर के भी जस्ट नीचे रहता है। माइक्रोमैक्स वाला जो है पी फोर के भी जस्ट नीचे रहेगा, तो इसको नोट करके रख लेते हैं सर। पी फोर माइक्रोमैक्स वाला पी फोर के जस्ट नीचे रहेगा, तो यहीं लिख लो माइक्रो करके, ठीक है सर। और क्या बोल रखा था? But not on the bottom most floor. अब माइक्रोमैक्स के आगे इस तरह से आप क्रॉस करके बॉटम लिख दीजिए, या फिर फर्स्ट फ्लोर भी लिख सकते हैं, बॉटम फ्लोर फर्स्ट फ्लोर ही माना जाएगा, ठीक है। अब और क्या दे रखा था sir? There are four floors between the person who has Micromax and P five. P five और माइक्रोमैक्स के बीच में चार फ्लोर का गैप है, ठीक है sir. P four sorry P five, P five और माइक्रोमैक्स में चार फ्लोर का गैप है, इस तरह से नोट करके लिख लीजिए सर, ठीक है sir. There is a gap of two floors between P five and Samsung. P five और सैमसंग में दो फ्लोर का गैप है, ठीक है सर। पी फाइव और सैमसंग में दो फ्लोर का गैप है। सैमसंग इतना लिख लीजिए, पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं है। चलिए, P two lives two floors above the person who has Samsung. P two का रहता है सैमसंग वाले से दो फ्लोर ऊपर रहता है सर। पी टू रहता है दो फ्लोर ऊपर, एक फ्लोर दो फ्लोर, ये आ गया आपका सैमसंग, ठीक है सर। वर्टिकली इस तरह से लिख दीजिए जिससे एग्जैक्ट डायरेक्शन हमें पता है, ठीक है sir. There is a gap of four floors between P two and the one who has Asus. P two और एसूस में चार फ्लोर का गैप है, सॉरी सॉरी पी टू और एसुस में चार फ्लोर का गैप है। ठीक है, पी टू यहाँ लिख दीजिए, चार फ्लोर, एक दो तीन चार, और यहाँ पर आ गया आपका सर एसुस आ गया। बहुत ही बढ़िया। और क्या दे रखा था, P five does not have Nokia, P five के पास सर नोकिया नहीं है, तो इस तरह से पी फाइव लिखा, क्रॉस करके क्या कर दीजिए, नोकिया लिख दीजिए सर। चलो वेरी गुड। और क्या बचा है, P three has Apple and he lives two floors below Asus. Asus के दो फ्लोर नीचे रहेगा पी थ्री, एसुस के एक फ्लोर दो, एक फ्लोर दो फ्लोर कौन रहेगा, पी थ्री रहेगा। पी थ्री को क्या पसंद है, एप्पल पसंद है। ठीक है सर, अभी के लिए इंफॉर्मेशन नोट कर रहे हैं एकदम आराम से, बिना कोई गलती किए। There is a gap of two floors between P three and P one. P one does not live below the person who has Samsung. ठीक है, सबसे पहले तो ये नोट कीजिए, दो फ्लोर का गैप है पी थ्री और पी वन के बीच में। ठीक है सर, पी थ्री और पी वन के बीच में दो फ्लोर का गैप है, और बोला गया है पी वन जो है वो सैमसंग के नीचे नहीं रहता, सैमसंग के नीचे नहीं रहता कौन सर, पी वन। तो क्रॉस करके लिख लीजिए ये चीज़। ठीक है सर, और क्या बच गया, The person who lives on sixth floor from the top has Nokia, but he does not live immediately above P5. ठीक है, नोकिया वाला टॉप से, टॉप से पांचवें पे रहता है, तो नोकिया लिख लो, सिक्स्थ टॉप करके लिख लो। ठीक है, और क्या लिख लिया है, but he does not live immediate above P five, पर पी फाइव के जस्ट ऊपर नहीं रहता। तो ये इस तरह से करके इस पे लगा दो क्रॉस, इस पे लगा दो आप क्रॉस। ये आपने सारी की सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर यूज़ कर ली। यहाँ पर क्या किया आपने, सारी की सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर यूज़ कर ली। ठीक है सर, इतना ही दे रखा था, इतना ही दिया हुआ था। चलो, और कोई इन्फॉर्मेशन हमने मिस नहीं की है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब सर आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन गिवन है, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है। सर स्टार्ट कहाँ से किया जाए, ये सबसे बड़ा सवाल है, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो यार मैं इसमें सबसे पहले ध्यान दूंगा कि कौन सा एक एलिमेंट है जिससे मुझे बारी बारी से केसेस बनाने का मौका मिले। तो मेरा ध्यान जाता है सर एसूस पे जाता है। कहाँ जाता है सर? एसूस पे जाता है और एक एम आई पे जाता है। क्योंकि सर एम आई भी अगर आप चेक करो, एम आई भी अगर आप चेक करो तो एम आई के लिए बोल रखा है कि सर एम आई <clears throat> ऑड पर है और दस से नीचे, ऑड पर है और दस से नीचे। अब ये याद रखिएगा एम आई के नीचे पी फोर है, पी फोर के नीचे माइक्रोमैक्स है और अकॉर्डिंगली बाकी सारी चीज़ें भी आप आराम से प्लेस कर पा रहे हैं। ठीक है, तो दो चीज़ें आप कर सकते हैं, या तो आप एम आई से शुरुआत कर सकते हैं या फिर एसूस से स्टार्ट कर सकते हैं। अब एसूस का मुझे ये पता है पाँच या पाँच से ऊपर है, तो मैं पाँच से बनाना, पाँच से चेक करना स्टार्ट कर सकता हूँ कि यार let's say पाँचवें फ्लोर पे एसूस रहा होगा। दूसरा मैं ये कर सकता हूँ कि यार एम आई दस से नीचे है, अब एम आई का पी फोर से कनेक्शन है, पी फोर का माइक्रोमैक्स से कनेक्शन है। अब पी फोर का और किसी से कनेक्शन है सर? आगे पी फोर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन तो नहीं दी हुई सर, माइक्रोमैक्स से रिलेटेड दी हुई है कि एक बार ये चेक कर लें। माइक्रोमैक्स से रिलेटेड सर, माइक्रोमैक्स से रिलेटेड पी फाइव की इन्फॉर्मेशन है, पी फाइव से सैमसंग है, ठीक है, पी फाइव से सैमसंग है, सैमसंग से पी टू है, पी टू से एसूस है, एसूस से पी थ्री एप्पल है, पी थ्री से पी वन है। तो सर ज़्यादा बेटर कौन सा लगा दोनों चेक करने पे? सर ज़्यादा बेटर ये लगा कि एम आई से अगर स्टार्ट करके देखें तो मे भी कुछ पता चल जाए। तो सर मैं ऐसा स्टार्ट करता हूँ कि एम आई को नब्बे फ्लोर पे रखना स्टार्ट करता हूँ, नाइन्थ फ्लोर से स्टार्ट करते हैं। Let's see कि एम आई अगर nine eight seven six five four three two and one, इसे एक बार चेक करते हैं कि सिचुएशन क्या बन रही है, किस तरह से केसेस अलाइन हो रहे हैं, किस तरह से आपकी इंफॉर्मेशन यूज़ की जा रही है, तो उससे थोड़ा सा बेसिक आइडिया लग जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नाइन्थ पे आपने क्या रख दिया सर? एम आई रख दिया, बहुत ही बढ़िया। इससे एक दो दो के गैप के बाद आपने क्या रख दिया सर? पी फोर रख दिया। पी फोर के बाद आपने क्या रख दिया सर? माइक्रोमैक्स रख दिया। अब माइक्रोमैक्स बॉटम पे नहीं आना चाहिए, बिल्कुल बॉटम पे नहीं है सर, ठीक है। अब माइक्रोमैक्स और पी फाइव में एक दो तीन चार का गैप है। माइक्रोमैक्स और पी फाइव में कितने का गैप है सर? एक दो तीन चार का गैप है। तो एक, सॉरी, एक दो तीन चार और ऊपर क्या आ जाएगा पी फाइव। और नीचे चेक करें तो एक दो तीन चार, सर नीचे तो जगह ही नहीं है, ऊपर की पॉसिबिलिटी है एक दो तीन चार, इसके ऊपर एक फ्लोर और आ जाएगा कम से कम, वो क्या होगा दसवां फ्लोर, और यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा पी फाइव आ जाएगा। बहुत ही बढ़िया सर, यहाँ तक आपने पी फाइव रख लिया, माइक्रोमैक्स का यूज़ कर लिया। अब पी फाइव और सैमसंग में कितने का गैप बता रखा है सर? पी फाइव और सैमसंग में सर दो का गैप बता रखा है। तो क्या कर सकते हो सर, यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी बन सकती है, या तो एक दो करके ऊपर सैमसंग आ जाए या फिर एक दो करके नीचे सैमसंग आ जाए। दोनों चेक कर लेते हैं, दोनों चेक कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, ठीक है सर। Let's say Samsung आपने रख दिया, एक दो का गैप, यहाँ पर क्या आ गया सर आपका सैमसंग आ गया, यहाँ पर आपका सैमसंग आ गया। याद रखिएगा, इसमें मैं कलर चेंज कर देता हूँ एक बार, इसमें ऐसा करते हैं, हम कलर चेंज कर लेते हैं जिससे कि मिटाने में हमारे आसानी रहे। यहाँ पर हमने दो वेरिएशन बनाने वाले हैं ना पी फाइव से, यहाँ पर हम ऐसा करते हैं कलर चेंज कर देते हैं। चलिए सर, यहाँ से हमने वेरिएशन लिया, सैमसंग यहाँ पर आया। अब सैमसंग के आते ही, यहाँ पर सैमसंग आते ही, अब सैमसंग के एक के गैप के साथ यहाँ पर क्या आ जाएगा सर, पी टू आ जाएगा। ठीक है सर, पी टू आ गया। अब पी टू के चार के गैप के बाद एसूस आता है। अब एसूस के बारे में बता रखा है कि सर पाँच या पाँच से ऊपर होना चाहिए और दसवें पे नहीं होना चाहिए। तो पी टू अगर आपने यहाँ पर रखा है और चार का गैप एक दो तीन चार, एसूस यहाँ तो रख नहीं सकते क्योंकि पाँच, पाँच से नीचे नहीं हो सकता। अब ऊपर ही रखोगे, ठीक है सर, ऊपर रखने की कोशिश करते हैं तो इसको थोड़ा सा और एक्सटेंड करते हैं। Let's see, ग्यारहवा, बारहवां, तेरहवां, चौदहवें फ्लोर तक। ठीक है सर, ये रहा पी टू, एक दो तीन चार, यहाँ पर क्या आ जाएगा सर आपका एसूस आ जाएगा। यहाँ पर क्या आ जाएगा सर आपका एसूस आ जाएगा। अब सर एसूस के लिए क्या बोल रखा था, एसूस और पी थ्री एप्पल में एक का गैप है। एसूस और पी थ्री एप्पल में कितने का गैप है सर, एक का गैप है। बिल्कुल बिठा दिया सर, एक का गैप। अब सर इसके बाद आपको क्या बोल रखा था कि पी थ्री एप्पल तक आ गया, पी टू आ गया। अब सैमसंग कहाँ पर था, ये रहा सैमसंग, सैमसंग आपका ये रहा, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ तक बिल्कुल मज़े से बन रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब सर और कौन सा था, पी फाइव के सामने नोकिया नहीं आएगा, वो तो ठीक है। पी थ्री और पी वन, पी थ्री और पी वन में दो का गैप है, एक दो, पी वन यहाँ तो नहीं आ सकता, पी वन ऑब्वियस सी बात है कि पी वन कहाँ आएगा, सबसे ऊपर आ जाएगा, पंद्रहवें नंबर पे आपका पी वन आ जाएगा, पंद्रहवें नंबर पे क्या आ जाएगा, पी वन आ जाएगा। अब सर पी वन और सैमसंग में ये था कि पी वन सैमसंग के नीचे नहीं आना चाहिए, तो सर सैमसंग के नीचे नहीं आ रहा, ऊपर ही आ रहा है, कोई इशू नहीं है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा। अब सर नोकिया के बारे में अभी तक कुछ भी पता नहीं चला है, नोकिया के बारे में अभी तक कुछ भी पता नहीं चला है। नोकिया के लिए आपको क्या बोल रखा था, नोकिया पी फाइव के सामने नहीं है, और कुछ दे रखा था पी वन टॉप पे नहीं है सर, पी वन बोला था टॉप पे नहीं है। अब सर ये पी वन तो सबसे टॉप पे ही आ रहा है हमारा, इसके ऊपर तो और कोई फ्लोर हमें दिखाई नहीं दे रहा। अब इसके ऊपर और कोई फ्लोर आपको दिखाई दे रहा है क्या सर? इसके ऊपर तो और कोई फ्लोर दिखाई नहीं दे रहा। हाँ जी, एक बार चेक कर लीजिए, कोई इन्फॉर्मेशन हमने मिस की है क्या सर? पी फाइव के सामने नोकिया नहीं है, नोकिया नहीं है, ठीक है ठीक है ठीक है। नोकिया टॉप से सिक्स्थ पर है सर, टॉप से सिक्स्थ पर है। तो let's say अगर यहाँ से सिक्स्थ पर लेते, first second third fourth fifth sixth, तो सर सिक्स्थ पे पी फाइव, पी फाइव के सामने नोकिया आ गया, पी फाइव के सामने नोकिया आ गया, पर मना किया था पी फाइव के सामने नोकिया, तो सर ये तो पॉसिबल ही नहीं है, सर ये तो पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा। सर और कैसे बिठा सकते हैं आप ये बताओ।
और कैसे बिठा सकते हैं इसको सर? ये तो फिर आपकी पॉसिबिलिटी नहीं बन पाई सर, ये तो यहाँ पर तो प्रॉब्लम होगी, पॉसिबिलिटी नहीं बन पा रही। चेक कर लो एक बार अच्छे से, सभी के सभी अच्छे से चेक कर लो सर। ये एलिमिनेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, एक बार ये बता दो। ये एलिमिनेट हो गया कि नहीं हो गया सर? हंड्रेड परसेंट बिल्कुल एलिमिनेट हो चुका है, हंड्रेड परसेंट बिल्कुल एलिमिनेट हो रहा है। तो ये जहाँ जहाँ रेड था वहाँ से इरेज करना स्टार्ट करते हैं, वहाँ से इरेज करना स्टार्ट करते हैं। तो सर ये यहाँ से हटा, ये यहाँ से हटा, ये हट गया, ये हट गया, ये हट गया। अब पहले केस में ही सबसे ज़्यादा कंडीशंस के बारे में पता चलेगा, सबसे ज़्यादा एनालिसिस फर्स्ट केस में ही करना पड़ेगा, उसके बाद प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है सर, ठीक है सर, कोई इशू नहीं। अब सर यहाँ पर P5 से आप एक चीज़ और कर सकते थे कि P5 से आपने क्या लिया था, नीचे सैमसंग लिया था। अगर मैं ऊपर सैमसंग लेता तो एक दो का गैप सैमसंग कहाँ आ जाता, यहाँ पर आ जाता सर। ठीक है सर, वेल एंड गुड, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब सर सैमसंग मैंने यहाँ पर ले लिया, सैमसंग मैंने यहाँ पर ले लिया। अब सर सैमसंग से भी एक के गैप के साथ ऊपर कौन आ जाएगा, P2 आ जाएगा, P2 आ जाएगा। अब सर P2 यहाँ पर रखते ही मेरे को ये इन्फॉर्मेशन याद आने लगी कि सैमसंग के नीचे, सैमसंग के नीचे P1 नहीं रहना चाहिए, सैमसंग के ऊपर P1 रहना चाहिए। सर सैमसंग के ऊपर P1 के आने के चांस लग तो नहीं रहे, पर फिर भी हम चेक कर लेते हैं। देख के मुझे पता चल गया यहाँ पर ही कि चांसेस कम ही है, फिर भी देख लेते हैं। अब सैमसंग से दो के गैप के बाद कौन आता है, P5। एक दो के गैप के बाद P5 है, वो बिल्कुल आपने सेट कर रखा है। अब P5 से माइक्रो ले चुके हो P2 और एसूस में चार का गैप, ऊपर तो आ नहीं सकता क्योंकि सत्रह से कम फ्लोर है, तो मैक्सिमम फ्लोर्स कितने हो सकते हैं, सिक्सटीन ही हो सकते हैं, मैक्सिमम सिक्सटीन ही हो सकते हैं। तो P2 से चार का गैप, एक दो तीन चार, P5 के सामने क्या आ गया सर आपका, एसूस आपने लिख लिया। P5 के सामने क्या लिख लिया सर आपने, एसूस लिख लिया। ठीक है सर, एसूस से एक के गैप के बाद P3 क्या आ गया सर, एप्पल आ गया। ठीक है सर, कोई इशू नहीं है यहाँ तक भी। P3 और P1 में कितने का गैप बताया है सर, P3 P1 में दो का गैप बताया है सर। एक दो का गैप P1 यहाँ पर भी आ सकता है, एक दो कहीं पर भी रख लो सर P1, चाहे मैं ऊपर रखूँ तो यहाँ पर P1 आएगा, नीचे रखूँ तो यहाँ पर P1 आएगा। दोनों ही केस में P1 Samsung के नीचे आ रहा है ना, दोनों ही केस में P1 Samsung के नीचे आ रहा है, which is not possible. मना किया इन्होंने कि सैमसंग के नीचे P1 नहीं आना चाहिए। तो ये केस आपका क्या हो गया सर, एलिमिनेट हो गया। अब इस केस से मुझे कई बातें पता चली, इस केस से कई बातें मुझे पता चली जो मैं नेक्स्ट केस में अभी यूज़ करूँगा। देखो एक बार इसको इरेज कर लेते हैं जल्दी से। मुझे पता है थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, पर पीओ मेंस का सवाल है यार, थोड़ा सा अगर आप ध्यान दें तो बहुत अच्छे से समझ आएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये थी कि माइक्रोमैक्स वाली इंफॉर्मेशन से आप स्टार्ट कर सकते थे। सर नाइन्थ फ्लोर से हमने स्टार्ट किया, कहाँ से स्टार्ट किया था सर, नाइन्थ से किया था। अब नेक्स्ट एम आई के लिए क्या बैठ सकता है सर, एम आई का नेक्स्ट सातवें पे करें क्या, सातवें से स्टार्ट करें। चलिए सर सात छः पाँच चार तीन दो एक। बहुत ही बढ़िया सर, बहुत ही बढ़िया। चलो एक मिनट के लिए वेट करो। हाँ जी, यह कर लिया। सातवें पे आपने क्या रख दिया सर? एम आई को रख दिया। बहुत ही बढ़िया सर, एम आई को रख दिया। अब सर एम आई के दो के गैप के बाद, एक दो के गैप के बाद आपके पास कौन आ गया सर? एम आई के दो के गैप के बाद आपके पास कौन आ जाएगा? पी फोर आ जाएगा सर। एक दो यहाँ पर क्या आ गया? पी फोर आ गया फोर्थ फ्लोर पे, फोर्थ फ्लोर पे पी फोर आ गया। उसके जस्ट नीचे कौन आ गया सर? माइक्रोमैक्स आ गया। बहुत ही बढ़िया, देखो कितने आराम से सॉल्व होगा, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर माइक्रोमैक्स आपने रख दिया, ठीक है सर। अब माइक्रोमैक्स रखते ही, माइक्रोमैक्स रखते ही अब माइक्रोमैक्स इसको हटा दीजिए, ये इन्फॉर्मेशन आपने यूज़ कर ली, ठीक है सर। पी फाइव और माइक्रोमैक्स में चार का गैप है, नीचे तो नहीं आ सकता, ऊपर ही आएगा। तो एक दो तीन, एक दो तीन चार, और यहाँ पर आपके क्या आ जाएगा सर? आठ आ जाएगा। और यहाँ पर क्या आ गया सर आपके पास? पी फाइव आ गया। इसको हटा दीजिए, इसको हटा दीजिए, ठीक है सर। पी फाइव आपने यहाँ यूज़ कर लिया। अब सर यहाँ पर आपके सवाल आता है पी फाइव और सैमसंग में दो का गैप है, एक दो सैमसंग यहाँ पर भी आ सकता है, ऊपर भी आ सकता है, दोनों ही चीज़ आ सकती है सर। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्मार्ट होना है। पिछले वाले केस से मैंने ये सीखा है कि सर सैमसंग के नीचे पी वन नहीं आना चाहिए, सैमसंग के नीचे नहीं आना चाहिए। तो मेरी कोशिश कहाँ रहेगी सर, सैमसंग मेरा जितना नीचे रहेगा उतना मेरे लिए बेटर रहेगा, सैमसंग जितना ऊपर रहेगा उतना पी वन के नीचे आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहेगी। और मैं नहीं चाहता कि पी वन उसके नीचे हो, मैं चाहता हूँ पी वन उसके क्या हो, ऊपर हो। तो मैं इस केस को सबसे पहले फॉलो करूँगा कि एक दो और सैमसंग को मैं यहाँ रखूँगा, बजाय कि मैं सैमसंग को ऊपर रखूँ, क्योंकि उससे फिर पॉसिबिलिटी ये बनेगी कि यार पी वन नीचे आ सकता है। ये मैंने पिछली बार से सीखा है। कोई नहीं, मैं सेकेंड वेरिएशन भी आपको शो कर दूंगा क्यों एलिमिनेट होगी, ठीक है। अब सैमसंग आपने यहाँ रख दिया, ठीक है सर, कोई इशू नहीं है, यहाँ पर आपने सैमसंग रख दिया। अब सैमसंग के एक के गैप पर आपके पास कौन आ रहा है? पी टू। तो एम आई के सामने कौन आ चुका है? पी टू आ चुका है। बहुत ही बढ़िया, इसको भी हटा दीजिए, ठीक है सर। अब पी टू और एसूस में कितने का गैप है सर? चार का गैप है। एसूस के बारे में बोला है पाँच से ऊपर होना चाहिए, तो नीचे तो एसूस आ नहीं सकता, ऑब्वियस सी बात है एसूस ऊपर ही आएगा। और कितने का गैप है? चार का, तो और फ्लोर्स आपको यहाँ पर बनाने पड़ेंगे। चलिए सर और फ्लोर्स बनाते हैं, बिल्कुल। नाइन्थ कितने? चार चाहिए ना, एक दो तीन चार, ठीक है। टेंथ इलेवेंथ, ठीक है, एक दो तीन चार।
पी टू से लेना था हमें एक दो तीन चार और बारहवें फ्लोर पे आपके पास कौन आ जाएगा सर, बारहवें फ्लोर पे सर मेरे पास आ जाएगा एसूस आ जाएगा। हाँ जी, एग्री करते हो सभी के सभी? बिल्कुल सर, बारहवें फ्लोर पे आपके पास कौन आ जाएगा, एसूस आ जाएगा। तो ये वाला इन्फॉर्मेशन हटा दीजिए, अननेसेसरी वरना, ठीक है। एसूस के एक नीचे पे पी थ्री एप्पल, ठीक है सर, एक नीचे पे कौन आ गया, पी थ्री एप्पल आ गया। पी थ्री और पी वन में कितने का गैप है सर, दो का गैप है। एक दो यहाँ तो आ नहीं सकता, ऑब्वियस सी बात है, ऊपर ही आएगा। तो पी थ्री एक दो का गैप ऊपर आ गया सर आपका, थर्टींथ फ्लोर भी आ गया। कौन आ गया सर यहाँ पर, पी वन आ गया। यहाँ पर क्या आ गया सर आपके दो गैप के साथ पी वन आ गया। अब ये चेक कर लीजिए सैमसंग और पी वन, ये इन्फॉर्मेशन बहुत क्रिटिकल थी, बहुत सारी वेरिएशंस हटाने की। अब पी वन कहाँ है, सैमसंग के ऊपर है, यही हम चाहते थे सर, नीचे नहीं होना चाहिए था, ऊपर होना चाहिए था, बिल्कुल मिल रहा है सर। तो इसको हटा दीजिए, इसको भी हटा दीजिए, पी थ्री पी वन का आपने यूज़ कर लिया, इसको भी हटा दीजिए। अब सर ये आप यूज़ कर चुके हैं ऑलरेडी, इसको हटा दीजिए। पी वन सर टॉप पे नहीं हो सकता, पी वन टॉप पे नहीं हो सकता, तो कम से कम इसके एक फ्लोर ऊपर और रहेगा। पी वन टॉप पे नहीं रह सकता तो एक फ्लोर कम से कम इसके ऊपर रहेगा। अब एग्जैक्टली कितने ऊपर ये मुझे नहीं पता, कम से कम एक तो रहेगा ही रहेगा। इसको भी हटा दो एक बार के लिए, ठीक है सर। अब यहाँ देखिएगा टॉप से छठे नंबर पे नोकिया आना चाहिए, तो अगर ये टॉप होता, अभी पक्का पता नहीं है टॉप कौन सा है, ये टॉप होता तो एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर क्या आ जाता आपका, नोकिया आ जाता। अब सर नोकिया के लिए एक और बात बोल रखी थी कि नोकिया के जस्ट नीचे पी फाइव नहीं हो सकता, पर सर सॉरी एक मिनट के लिए, हाँ, नोकिया के जस्ट नीचे पी फाइव नहीं रह सकता, नोकिया के जस्ट नीचे पी फाइव नहीं रह सकता है। पर सर हमारे केस में तो अगर इसको मैंने टॉप ले लिया तो जस्ट नीचे आ जाएगा, तो इसका मतलब ये टॉप नहीं, ये टॉप नहीं है तो सर कम से कम एक फ्लोर और इसके ऊपर है। चलिए यहाँ से अब गिनना स्टार्ट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। सर यहाँ तो एप्पल है, यहाँ पर नोकिया आ नहीं सकता, इसका मतलब इसके ऊपर एक फ्लोर और है, ठीक है सर, सिक्सटीन फ्लोर रख दिया। अब गिनते हैं सर, एक दो तीन चार पाँच छः, सर यहाँ पर बिल्कुल जगह खाली है नोकिया, और इस नोकिया के नीचे पी फाइव भी नहीं आ रहा। सर ये आपका क्या बन जाएगा, टॉप बन जाएगा, और इसी के साथ आपका कंप्लीट क्या हो जाएगा, केस कंप्लीट हो जाएगा। तो नंबर ऑफ फ्लोर्स कितने आ रहे हैं, मैक्सिमम सिक्सटीन बोला था और सिक्सटीन ही फ्लोर्स आ रहे हैं, और ये पूरी की पूरी अरेंजमेंट आपकी बन रही है। अब आप ये एम आई से स्टार्ट नहीं करते, कहीं और से स्टार्ट करते तो इसमें बहुत सारे केसेस बनते, बहुत सारी प्रॉब्लम आती। अब दूसरी चीज़ ये थी कि सर आपने दूसरी वेरिएशन शो नहीं की, दूसरी वेरिएशन, दूसरी वेरिएशन जिसमें आप सैमसंग को कैसे रखते। सर आपने क्या किया, आपने पी फाइव और सैमसंग में पी, एक बार मैं आपको शो कर देता हूँ, चलिए आप लोगों के लिए मैं ये शो कर देता हूँ एक बार फटाफट से, थोड़ा सा इसको थोड़ा सा वेट और कर लो, थोड़ा सा वेट और कर लो। जिनके डाउट है कि सर बाकी केस का क्या हुआ वो भी मैं शो कर देता हूँ, एक मिनट के लिए वेट करो। बहुत ही प्यारा सवाल था यार, अगर आप तरीके से करो तो बहुत आराम से हो जाता है, और अगर आप सिस्टमेटिक तरीके से नहीं करोगे ना तो सॉल्व नहीं हो पाएगा, कभी भी, कभी भी सॉल्व नहीं हो पाएगा।
चलो मैं इसमें एक वेरिएशन आपको और दिखा देता हूँ जो आप कह रहे थे। पी फाइव यहाँ पर था, एम आई आपका यहाँ पर था, ठीक है सर, पी फाइव यहाँ पर, एम आई यहाँ पर, पी फोर माइक्रोमैक्स यहाँ तक था हमारे पास, ठीक है। अब आपके सवाल ये था कि सर इसके बाद क्या किया जाए। अब पी फाइव और सैमसंग आपने नीचे लिया था, सैमसंग को बोल नहीं रखा था नीचे, ऊपर भी तो हो सकता था, ठीक है, ऊपर लेके देखो एक दो, यहाँ पर क्या आ गया आपके पास, सैमसंग आ गया, ठीक है। अब सैमसंग से रिलेटेड आ गया इन्फॉर्मेशन, देखो सैमसंग के एक के गैप के साथ ऊपर कौन आता है सर, पी टू आता है, तो यहाँ पर कौन आ जाएगा, पी टू आ जाएगा, ठीक है सर। अब पी टू और एसुस में चार का गैप है तो एक दो तीन चार ऊपर तो नहीं आ सकता, सोलह से ज़्यादा फ्लोर्स हो जाएंगे, नीचे आएगा एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, एसुस आ जाएगा। बहुत ही बढ़िया। अब एसुस के एक के गैप के साथ नीचे कौन आता है, पी थ्री एप्पल आता है, यहाँ पर आपने क्या रख दिया, पी थ्री एप्पल। अब पी थ्री और पी वन में दो का गैप है, याद रखिएगा सर। नीचे मैं दो का गैप रखूं तो यहाँ पर पी वन आता है, ऊपर मैं गैप रखूं तो यहाँ पर पी वन आता है। दोनों ही केस में, दोनों ही केस में पी वन कहाँ पर है, सैमसंग के नीचे। यही मैंने आपको इन्फॉर्मेशन मार्क की थी कि सर ये बहुत क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन है, इसमें आपको फिर दूसरी वेरिएशन बनाने की ज़रूरत नहीं है अगर आप इसे अच्छे से रीड करें तो। अब देखिए इस वेरिएशन में दोनों ही केसेस के अंदर पी वन नीचे ही आ रहा है, विच इज़ नॉट पॉसिबल, इसलिए मैंने इसको नहीं बनाया। अब आप बोलोगे सर इसके अलावा और भी तो माइक्रोमैक्स की पॉसिबिलिटी है, एक पॉसिबिलिटी और आएगी, बहुत सारी नहीं है, एक पॉसिबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा आपके दिमाग में आ रही होगी कि सर पाँचवें में भी तो चेक कर सकते थे एम आई को रख के, एम आई को यार पाँचवें में आप रखते दो का गैप आता। चलिए मैं आपको दिखाई देता हूँ, एम आई को मैं यहाँ रख लेता हूँ, एम आई को आप पाँचवें पे रखते दो का गैप आता, यहाँ पर क्या आ जाता सर, यहाँ पर आपका पी फोर आता और यहाँ पर क्या आ जाता सर, आपका माइक्रोमैक्स आ जाता। पर माइक्रोमैक्स का मना किया था कि बॉटम में नहीं हो सकता सर, माइक्रोमैक्स का बॉटम में नहीं हो सकता, तो और कोई केस बनाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ दो केसेस आपको बनाने हैं। उन दो केसेस के अंदर कुछ वेरिएशंस हैं जो आप वहीं चेक कर सकते हैं, वहीं चेक कर सकते हैं और आराम से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आई होप आपने सवाल को एंजॉय किया होगा। अच्छा सवाल था, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। अगर आप सही से इन्फॉर्मेशन नोट करते हैं और सही जगह से स्टार्ट करते हैं तो बहुत ईजी सवाल था, ठीक है। तो टोटल सोलह फ्लोर्स आ रहे हैं और पीओ मेंस के लिए सवाल था। जाने से पहले फिर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, करंट अफेयर्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो Affairs Cloud का एनुअल सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर आप प्रैक्टिस मॉक की, अगर आप टेस्ट सीरीज़ ढूंढ रहे हैं तो प्रैक्टिस मॉक की टेस्ट सीरीज़ बहुत ही अच्छी है, बहुत ही रेलिवेंट है। उसका फ्री टेस्ट मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाके चेक कर सकते हैं। अलग अलग प्लान्स हैं वो आप चेकआउट कर सकते हैं। अब इसके अलावा जाने से पहले एक रिक्वेस्ट मैं करूंगा, अगर मेरे सेशंस, हमारे सेशंस आपको पसंद आ रहे हैं चैनल पे, तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम एक चीज़ नोट कर रहे हैं कि आप में से काफ़ी लोग वीडियोस ज़रूर देख रहे हैं, लाइक भी कर रहे हैं, कमेंट भी कर रहे हैं, पर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो यार कुछ सेकंड आपका लगेगा, सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ वो नोटिफिकेशन जो बेल है उसको भी प्रेस कीजिए, जिससे कोई भी नया वीडियो हम आपके लिए लेकर आए उसका डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब इसके अलावा एक वीडियो मैं आज और अपलोड करूँगा, एक वीडियो बोनस पजल का मैं और अपलोड करूँगा क्लर्क मेंस के लिए, उसको भी ज़रूर देखिएगा। Now that's all for today session, have a great day.